हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे ये डिज़ाइन। इस डिज़ाइन से आप कुशन कवर, टेबल का कवर या कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं। डिज़ाइन बनाना भी एकदम आसान है, तो चलिए बनाते हैं। डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने दो कलर का कपड़ा लिया है, एक डार्क कलर चाहिए और एक लाइट कलर चाहिए। तो कपड़ा लिया है मैंने यहाँ से दस इंच लिया है और यहाँ से भी दस इंच लिया है। टेन बाई टेन इंच का एक ब्लॉक है, ये भी हमारा सेम है टेन बाई टेन इंचज़ का। अब इन दोनों पीसेस को हमें मिला के रखना है। जैसे ये सीधी साइड है, ये इसकी सीधी साइड यहाँ पर जाएगी, दोनों की सीधी साइड ऐसे आएगी, दोनों को बराबर करके ऐसे रख लेना है। यहाँ से लेके पूरे चारों ओर से सिलाई लगा देनी है। सिलाई लग गई है। इसके बाद हमें इस तरह से ऐसे रख लेना है। तो ये लाइट साइड है, यहाँ पर हमारा मार्किंग अच्छे से दिखेगी। इसका हमें पिन बिल बनाना है। तो यहाँ से हमें ये कॉर्नर है और ये कॉर्नर है, यहाँ तक एकदम बराबर करके ये लाइन लगा देनी है। इसी तरह इस साइड में भी हमें लाइन लगा देनी है। मार्किंग कर दी है, मार्किंग जिस तरह की है उसी तरह हमें कटिंग कर लेनी है। ये पीस रेडी हो गए हैं। अब इनको हमें प्रेस करनी है। तो इस तरह से हमें पहले प्रेस करनी है, उसके बाद ये कपड़ा ऐसे करेंगे और यहाँ पर अच्छे से हमें ये सिलाई बिठा के प्रेस कर लेनी है। बाकी के पीस भी इसी तरह रेडी करेंगे। इसके बाद जैसे ये हमारे कॉर्नर निकल आते हैं, इनको हमें कट कर लेना है। बाकी के भी इसी तरह कट करके रेडी कर लेंगे। सारे पीसेस रेडी हो गए हैं। अब इनको अरेंज करना है। दोनों पीस ऐसे लगा देंगे। इसके बाद हमें ये पीस इस तरह से लगाना है, एक वाइट, एक रेड और एक वाइट रेड, इस तरह से आना चाहिए। चारों पीस इस तरह से लग गए हैं। अब इनको सिलाई करनी है। ये पीस इसके साथ सिल देंगे और ये पीस इस पीस के साथ सिल देंगे। सिलाई लगने के बाद यहाँ पर हमें इस तरह से प्रेस कर लेनी है। इसके बाद हमें यहाँ से ऐसे कपड़े को टर्न करना है और इस तरह से कपड़ा सीधा हो जाएगा। ये भी पीस हम इसी तरह प्रेस कर लेंगे। इसके बाद अगर थोड़ा थोड़ा कपड़ा हमारा इधर आगे पीछे है या टेढ़ा मेढ़ा है तो उसे हमें इस तरह कट करके बराबर कर लेना है। अब इन दोनों पीसेस को भी सिल देंगे। यहाँ पर ये सेंटर का जो पॉइंट है इसको अच्छे से सेट कर लेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगने के बाद यहाँ पर हमें प्रेस कर लेनी है। इस पे क्या प्रेस करने का भी एक तरीका होता है। इस तरह से प्रेस कर लेंगे, फिर कपड़े को ऐसे टर्न करना है तो सिलाई हमारी एक तरफ रह जाएगी और उसके बाद हमें यहाँ पर प्रेस करनी है।
अब देखिए हमारा ये पिन व्हील बन गया है। कॉर्नर से कॉर्नर हमारे एकदम बराबर आए हैं। ये हमारे तभी बराबर आएंगे जब हम कटिंग करते हैं और जब सिलाई करते हैं तो एकदम हमारी बराबर होनी चाहिए कटिंग और स्टिचिंग। जैसे ये सिलाई हमने लगाई है तो सारी सिलाई हमारी एक सेम पोर्शन में होनी चाहिए। जितना कपड़ा छोड़ेंगे सभी में हमें इतना ही छोड़ना है तो हमारा एकदम अच्छे से फिनिशिंग आएगी। ये बन के रेडी हुआ है। यहाँ से हमारा साढ़े बारह इंच है, लेकिन थोड़ा थोड़ा कपड़ा एक्स्ट्रा ये है तो इसे हमें यहाँ से बारह इंच ही रखना है। तो दोनों साइड से इस तरह बारह इंच रख के जो भी एक्स्ट्रा है वो कट कर लेंगे। यहाँ पर दोनों साइड में हमें बराबर रखना है, क्योंकि एक साइड से काटेंगे तो हमारा एक साइड से डिज़ाइन छोटा हो जाएगा और दूसरी साइड से बड़ा हो जाएगा। यहाँ पर हमारा एकदम बराबर है बारह इंच, तो यहाँ से हमें इसी तरह ऐसे रखना है। अब यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा है ये लाइन लगा देनी है और एक्स्ट्रा हमें कट कर लेना है इस साइड से भी। और ये साइड है जैसे यहाँ पर बराबर है, लेकिन थोड़ा सा ये कॉर्नर तरह से है, इस तरह मार्किंग हो गई है। इसी तरह हमें जो एक्स्ट्रा है वो कट कर लेना है, बाकी भी इसी तरह कट करेंगे। इससे क्या हमारी जब हम दूसरी बार इसे सिलेंगे तो परफेक्ट हमारे कॉर्नर से कॉर्नर बैठेंगे। ये भी कट कर लेंगे। यहाँ से अब हमारा पूरा डिज़ाइन चेंज हो जाएगा। जैसे ये बारह इंच है तो इसको हमें तीन पार्ट में डिवाइड करना है। जैसे चार चार पार्ट हो जाएंगे हमारे, चार इंच यहाँ से और इसके बाद चार इंच यहाँ से, और ये हमारा चार इंच बचा है। इसी तरह ये भी हमें निशान लगाना है। तो यहाँ से चार इंच दोनों तरफ निशान लग गए हैं। अब हमें दोनों को इस तरह से स्केल रख के सीधी लाइन लगा देनी है और ये भी हमें सीधी लाइन ऐसे लगा देनी है। ये हमारी मार्किंग एकदम प्रॉपर आनी चाहिए। इसके बाद जिस तरह से मार्किंग की है उसी तरह हमें कटिंग कर लेनी है। कटिंग हो गई है, ये तीन पीस बन गए हैं हमारे। अब इन पीसेस को हमें चेंज करना है, तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, जैसे ये पीस है इसे हमें इस तरह से उठाना है, ऐसे पलट के यहाँ पर लगा देना है ऐसे। और ये पीस है इसे भी हमें इस तरह से पलट के यहाँ पर लगा देना है। अब देखिए पूरा डिज़ाइन हमारा चेंज हो गया है। इस तरह से ये बीच में हमारा जैसे ट्विस्ट जैसा बन गया है। अब इनको इसी तरह सिल देना है। ये पीस इसके साथ सिल देंगे और ये पीस इस पीस के साथ सिल देंगे। यहाँ पर सिलाई मैंने लगा दी है। अब यहाँ पर हमें इस तरह से प्रेस करनी है और इसके बाद इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। इसी तरह हमें इस साइड में पहले इस तरह से प्रेस कर लेनी है उसके बाद ऐसे अच्छे से एकदम सिलाइयाँ बैठाते हुए प्रेस करनी है। प्रेस करने के बाद ये पीस हमारा रेडी हो गया है। अब यहाँ से हमें देख लेना है जितना भी हमारा एक्स्ट्रा है, इस तरह से निशान लगा के कट कर लेना है। यहाँ से भी चारों ओर से हमें कटिंग कर लेनी है एक्स्ट्रा की। ये पीस हमारा बन के रेडी हो गया है। अब बना है हमारा ये, यहाँ से तो बारह इंच ही रहेगा और इस साइड से हमारा ये साढ़े दस इंच हो गया। ये बना हमारा रेक्टेंगल पीस। अगर हमें जैसे इसका तकिया बनाना है तो इस तरह आगे एक ब्लॉक और लगाएंगे इसी साइज़ का, तो ये बड़ा हो जाएगा और साइड में हमें पट्टी दे देनी है, तो ये हमारा तकिया बन जाएगा। और बेडशीट बनानी है आपको तो इसी तरह के सेम साइज़ के ब्लॉक्स बना लेने हैं और आगे आगे ज्वाइन करते जाना है। तो बहुत ही सुंदर हमारी एक बेडशीट या टेबल का कवर कुछ भी बना सकते हैं, इसका रेडी हो जाएगा। तो ये तो हमारा एक कलर में बन जाएगा। अगर दो कलर में या ज़्यादा कलर में बनाना है तो इस तरह से और कलर के पीसेस भी हम कट कर सकते हैं। जैसे ये मैंने कट किया है तो एक पीस हम ये लगाएंगे, एक ये पीस लगाएंगे और इसी तरह हमें ज्वाइन करते जाना है। तो ये डिज़ाइन हमारा इस तरह से बनता जाएगा मल्टी कलर का। और भी कलर आप यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, डिज़ाइन हमारा बन के रेडी हो गया है। डिज़ाइन आपको कैसा लगा? डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नए वीडियो के साथ।